सोमवती अमावस्या। सोमवती अमावस्या को दे पाँच वस्तुओं का दान, मिलेगा पितरों का आशीर्वाद, सप्तधान्य से ग्रह दोष होंगे शांत। सोमवती अमावस्या पर क्या दान करें? एक, गरुड़ पुराण में कहा गया है कि जिस दिन सोमवती अमावस्या हो, उस रोज अपने पितरों का ध्यान करके धोती, गमछा, बनियान आदि वस्त्रों का दान करें। इससे आपके पितर प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद देते हैं। दो, सोमवती अमावस्या को स्नान के बाद काले तिल का दान करना चाहिए। हाथ की अनामिका अंगुली में कुश की पवित्री पहन ले, फिर कोई वस्तु दान करनी चाहिए। कुश में ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास माना जाता है। कुश को पवित्र माना जाता है। तीन, सोमवती अमावस्या पर ग्रहों की शांति के लिए सप्तधान्य का दान कर सकते हैं। इसमें चावल, गेहूँ, जौ, काला चना, सफेद तिल, मूंग दाल आदि शामिल होते हैं। चावल से चंद्रमा, गेहूँ से सूर्य, काला चना से शनि, सफेद तिल से शुक्र, हरी मूंग से बुध और मसूर दाल से मंगल ग्रह मजबूत होते हैं। इनसे जुड़े दोष दूर होते हैं। चार, सोमवती अमावस्या पर अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए चंद्रमा से जुड़ी वस्तुओं जैसे दूध, चावल, चांदी, सफेद वस्त्र आदि का दान कर सकते हैं। पाँच, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पितरों के नाराज होने से पितृ दोष लगता है। इससे मुक्ति के लिए आप भूमि का दान कर सकते हैं। हालाँकि यह सबके क्षमता की बात नहीं है।